हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है gk for genius चैनल में। अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में बेल आइकन उसको दबा दीजिए, जिससे कि कोई भी नई वीडियो आएगी तो आपको पता चल जाएगा। दोस्तों, हम कर रहे हैं top hundred general knowledge quiz की सीरीज़ और ये सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पार्ट फोर है, अगर वन टू थ्री नहीं देखा तो देख लीजिएगा। और आपको ये PDF चाहिए तो दोस्तों टेलीग्राम से मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। और दोस्तों, कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, राज्यपाल करते हैं या फिर राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश या फिर प्रधानमंत्री। तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है राज्यपाल, ठीक है। और एक चार्ट लाया दोस्तों मैं कि कौन किसको शपथ दिलाता है और त्यागपत्र देता है, ठीक है। तो यहाँ से उपराष्ट्रपति से देखते हैं, ठीक है। और त्याग कौन देता है पहले ये देखेंगे। उपराष्ट्रपति को त्यागपत्र देता है राष्ट्रपति, राज्यपाल को भी राष्ट्रपति त्यागपत्र देता है, मुख्य न्यायाधीश को भी राष्ट्रपति देता है, प्रधानमंत्री को भी त्यागपत्र राष्ट्रपति ही देता है, और राष्ट्रपति त्यागपत्र देता है दोस्तों उपराष्ट्रपति को, ठीक है। ये इजी है, उपराष्ट्रपति से लेकर प्रधानमंत्री को देता है राष्ट्रपति त्यागपत्र और राष्ट्रपति को देता है उपराष्ट्रपति त्यागपत्र। अब आ जाते हैं शपथ पे। राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है मुख्य न्यायाधीश और उपराष्ट्रपति को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति, और राज्यपाल को शपथ दिलाता है हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति, और प्रधानमंत्री को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति, ठीक है। और आप इसको याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ये बहुत बार आता है क्वेश्चन। चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे कि रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है। तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा रेफ्रिजरेटर में कौन सी प्रयुक्त गैस होती है, तो ये फ्रीऑन होती है, ठीक है दोस्तों। रेफ्रिजरेटर में गैस होती है फ्रीऑन। अगला क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन की खोज करता कौन है बताइए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों इलेक्ट्रॉन की खोज करता है जे जे थॉम्सन। असमिया भाषा में मुद्रित प्रथम पुस्तक के लेखक कौन थे बताइए। तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा असमिया भाषा में मुद्रित प्रथम पुस्तक के लेखक कौन थे, तो आत्माराम शर्मा थे, ठीक है दोस्तों, याद कर लीजिएगा। रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रीय गान के अलावा किस किस और एक देश का राष्ट्रीय गान लिखा था?
तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा रविन्द्रनाथ टैगोर ने भारत के अलावा बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान लिखा है, ठीक है। अमार सोंगा, अमार बांग्ला ऐसे करके उनका नाम है, ठीक है, राष्ट्रीय गान का, अमार सोनार बांग्ला। हीटर के तार किस चीज़ से बने होते हैं? तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा नाइक्रोम। लोहे पर जंग लगने से उसका भार क्या होता है दोस्तों? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों लोहे पर जंग लगने से उसका भार बढ़ जाता है, ठीक है, बढ़ता है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली असम के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा माजुली किस जिले में है असम के? तो ये पातालपुरी पुरी में है, ठीक है, पातालपुरी में है माजुली, ठीक है, द्वीप। ये असम की डिटेल है दोस्तों कि असम की कैपिटल है दिसपुर, लार्जेस्ट सिटी है गुवाहाटी, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है थर्टी थ्री, गवर्नर है जगदीश मुखी और चीफ मिनिस्टर है सन सर्बानंद सोनोवाल। और दोस्तों ये राज्य बना है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में, ये भी याद रखिएगा दोस्तों, ये आ जाता है, ठीक है। हम्म और ये ध्वनि की चाल अधिकतम किसमें होती है बताइए? तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा ध्वनि की चाल अधिकतम होती है स्टील में, ठीक है। ये ऐसे याद कर लीजिए कि स्टील का बर्तन उसको मारते हैं तो बहुत आवाज़ करता है, ठीक है। तो ऐसे आप याद कर लीजिएगा कि ध्वनि की चाल अधिकतम स्टील में होती है। किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा भविष्य की धातु किसे कहा जाता है? तो ये टाइटेनियम। आप ऐसे याद कर लीजिए कि टाइटेनियम बहुत महँगा है तो कोई खरीदेगा नहीं, तो भविष्य में सिर्फ यही बचेगा, तो ये भविष्य की धातु इसे कहा जाता है, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन, कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों सल्फर। कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? तो सल्फर, ठीक है दोस्तों। आज के लिए बस इतने, नेक्स्ट वीडियो में और देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक कर दीजिए और सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिए, और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो कर दीजिएगा दोस्तों। PDF तो आपको टेलीग्राम से मिल जाएगी, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।